बात करेंगे Asthenozoosparmia की समस्या के ऊपर, यानी sperm motility की समस्या आना, यानी शुक्राणु की जो गतिशीलता है उसमें कमी का होना, जिसकी वजह से फर्टिलाइजेशन की जो क्रिया है वो नहीं हो पाती। कहने का मतलब गर्भधारण से जुड़ी समस्या है लोगों को, यानी खासकर पुरुष को होने लगती है। तो मनुष्य में यानी मेल में खासकर प्रति मिलीलीटर 1.5 करोड़ से कम स्पर्म काउंट को हम शुक्राणु की कमी यानी कहते हैं। इसको हम Asthenozoosparmia की समस्या या फिर sperm motility की प्रॉब्लम या फिर लो sperm motility बोल भी बोल सकते हैं। तो इसको कैसे ठीक करें, किस तरीके की हम दवा दे सकते हैं, तो इससे पहले हम बात करने से पहले मैं आपको बता दूं कि बायोलॉजी शब्द की उत्पत्ति ग्रीक वर्ड बायोस और लोगस से हुई है, जिसका मतलब है टू स्टडी मीन्स अध्ययन करना, यानी उसको हम बायोलॉजी या साइंस बोलते हैं। तो इसमें आज हम सीखेंगे कि यह समस्या किस वजह से आई है, क्या कारण हो सकता है और किस तरीके की दवा से हम sperm motility यानी शुक्राणु की जो गतिशीलता है उसको हम बढ़ा सकते हैं, जिससे कि जो यानी इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम दूर हो और गर्भधारण में आपको आसानी हो यानी हो। तो स्खलन के समय 40 परसेंट जो स्पर्म है वो जीवित रहते हैं और 32 परसेंट जो स्पर्म है वो गतिशील होते हुए आगे बढ़ जाते हैं। और आ, सीमन में जो शुक्राणु जो तैरते हैं यानी उनमें से जो कुछ है वो मर जाते हैं। अगर उसको यानी सीमन को बाहर डिस्चार्ज कर दिया जाए तो वो हवा में ये यानी जो शुक्राणु है वो जीवित नहीं रह पाते। तो पुरुष के जो सीमन में 120 से 350 लाख प्रति घंटे सेंटीमीटर की दर से जो शुक्राणु है वो पाए जाते हैं और 1.5 करोड़ से कम स्पर्म काउंट को हम शुक्राणु की कमी कहते हैं। इसको हम कैसे दूर करेंगे, तो मैंने पहला मेरा वीडियो इसी टॉपिक पे था और कुछ वीडियो और भी बनाए हैं, कुछ दवाइयों के ऊपर भी बनाए हैं, शायद आपने नहीं देखे होंगे। तो मेरे चैनल का फर्स्ट वीडियो इसी के ऊपर था। तो पहले मैं सिरप की बात करूं तो एक Votif नाम से सिरप आती है, तो Votif syrup को मंगाइए जिनको sperm motility यानी शुक्राणु गतिशीलता की कमी है, तो यह स्पर्म काउंट को बढ़ाएगी और जो इस स्पर्म की जो कार्य क्षमता है उसको अच्छा करेगी और यानी अच्छी सिरप है। तो Votif नाम से सिरप है, उसको मंगाइए। सुबह शाम आप कम से कम डेढ़ महीने तक आप इस सिरप को दो दो चम्मच या या फिर ढाई ढाई एम एल इस्तेमाल करिए। दूसरा, मैंने CoQ forte capsule के ऊपर बनाया था यानी वीडियो, तो CoQ forte के अंदर coenzyme Q ten, lycopene, selenium, omega three fatty acid, इस तरीके की चीजें दी होंगी, यानी बढ़िया कैप्सूल है। यानी आप हल्की ब्रांड का जो दवा है वो ना लें, अच्छे रिजल्ट के लिए यानी बढ़िया दवा लें, अच्छे ब्रांड की दवा इस्तेमाल करें। तो CoQ forte जो जो कैप्सूल है फसाई कंपनी द्वारा ये यानी प्रमाणित है, अच्छा कैप्सूल है। 600 या 700 रुपए के करीब आपको ये 10 कैप्सूल मिल जाएंगे। तो आपको कम से कम डेढ़ या दो महीने आपको इस कैप्सूल को इस्तेमाल करना है। साथ ही साथ Votif syp को भी इस्तेमाल करना है। और हम मैंने एक कैप्सूल और है कैरोथ नाम से, तो कैरोथ कैप्सूल के अंदर मल्टीविटामिन, मल्टी मिनरल और भी कुछ चीजें दी होंगी, तो इसके ऊपर भी वीडियो बना दिया था, आपने नहीं देखा है तो मैं शायद ढूंढ कर लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर ये नहीं मिल रहा है तो आप यानी कैरोथ की जगह दूसरा कैप्सूल जो इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तीसरी बात, Ayurvedic दवा का भी हम इस्तेमाल करेंगे, यानी कुछ गैप के साथ में, जैसे Votif syp आप इस्तेमाल कर रहे हैं खाना खाने के बाद, फिर आपको दिन में एक बार CoQ forte capsule दिन में कभी भी इस्तेमाल करें। और Anmol Veerya postic जो चूर्ण आता है Ayurvedic, यानी डेढ़ सौ या पौने दो सौ के करीब ये इसकी जो मार्केट रेट होगी, अब बढ़ गई हो तो पता नहीं है। तो ये दूध के साथ एक यानी हाफ टी स्पून जो है आपको लेनी है, यानी मुंह में डालनी है, फिर आधा गिलास आपको दूध पी लेना है। उसी के साथ आपको यानी Anmol Goli shahanshahi, इसके अंदर सभी तरीके की भस्म यानी सोने की भस्म, चांदी की भस्म और कई तरीके की भस्म होंगी, तो इसको आपको पहले चबाना है, फिर आपको दूध पी लेना है। तो आप दो महीने में यानी पंद्रह दिन में आपकी शुक्राणु की जो गतिशीलता है वो ठीक होगी। और यानी जो वीर्य में अशुद्धि है यानी semen में से अगर स्मेल आती है तो वो भी ठीक होगी, क्योंकि हम अनमो यानी वीर्य पौष्टिक चूर्ण का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इसमें अच्छी दवा दी गई है, जीएमपी सर्टिफाइड दवा है, एलोपैथिक भी जो दवा बताई है वो भी यानी अच्छी ब्रांड की दवा है। तो इसको आप इस्तेमाल करें कम से कम दो महीने, और बेहतरीन रिजल्ट के लिए आप यानी इंटरकोर्स करना बंद कर दें, यानी चरित्रवान बन के उस समय जब तक दवाई चल रही है आप सेक्स ना करें, तो रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। तो ये तो हो गया इस टॉपिक के ऊपर वीडियो। तो मेरा यानी कुछ लोगों से यानी व्यूअर्स से कुछ क्वेश्चन है, वो अगर आपको मालूम हो तो बता देना, कभी मैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊं तो बना भी सकता हूं, पर मेरे ख्याल से आपको मालूम होगा।
क्या कारण है, सॉरी <clears throat> क्या कारण है कि mammals में जो testes हैं वो उदर गुहा के बाहर लटके होते हैं? मैं दोबारा पूछ रहा हूं, क्या कारण है mammals में जो testes हैं वो उदर गुहा के बाहर यानी लटके होते हैं, पेट के अंदर क्यों नहीं होते, जबकि इसका कोई अहम रोल नहीं है? तो बस ये क्वेश्चन है। तो बस आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।